संयुक्ताक्षर, संयुक्त व्यंजन और द्वित्व व्यंजन। संयुक्ताक्षर, दो व्यंजन मिलकर एक नए रूप में आ जाते हैं, जैसे क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। आप जानते हैं क जमा श बराबर क्ष, त जमा र बराबर त्र, ज जमा इ बराबर ज्ञ, श जमा र बराबर श्र। क्ष से बनता है कक्षा यानी क्लास, क्ष से बनता है पक्षी यानी बर्ड, त्र से बनता है नेत्र यानी आई, त्र से बनता है पत्र यानी लेटर, ज्ञ से बनता है विज्ञान यानी साइंस, ज्ञ से बनता है ज्ञानी यानी वाइज, श्र श्र से बनता है श्रम यानी लेबर, श्र से बनता है विश्राम यानी रेस्ट। संयुक्त व्यंजन, दो भिन्न भिन्न व्यंजन जुड़कर संयुक्त व्यंजन बनते हैं। इनमें से पहला व्यंजन स्वर रहित और दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है। आओ देखें कौन सा व्यंजन कैसे संयुक्त होता है। बीच में खड़ी पाई सीधी रेखा वाले व्यंजन। क क, मक्खी, मक्खन, फ फ, दफ्तर, हफ्ता। अंत में खड़ी पाई सीधी रेखा वाले व्यंजन। च, छ, मच्छर, अच्छा, प, प्य, प्यार, प्यास, त, त्य, त्याग, सत्य, ध, ध्य, ध्यान, मध्य, स, स्त, बस्ता, नमस्ते। बिना खड़ी पाई वाले व्यंजन। द, द्य, विद्यालय, विद्युत, ट, ठ, चिट्ठी, गट्ठर, ड, ढ, बुढ़ा, गड्ढा। द्वित्व व्यंजन, इसमें दो समान व्यंजन एक साथ आते हैं। इनमें से पहले व्यंजन के साथ कोई स्वर नहीं होता है, जबकि दूसरे व्यंजन के साथ कोई न कोई स्वर अवश्य होता है। अतः ये भिन्न भिन्न रूप में लिखे जाते हैं। वैसे ये भी संयुक्त व्यंजन की श्रेणी में ही आते हैं। कुछ द्वित्व व्यंजन वाले शब्द पढ़ो। क जमा क क, मक्का, ढक्कन, ग जमा ग, ग। सुग्गा, चुग्गा। च जमा च छ। बच्चा, कच्चा। ज जमा ज ज। लज्जा, सज्जन। ट जमा ट ट। मिट्टी, पट्टी। ड जमा ड ड। हड्डी, गुड्डी। त जमा त त। पत्ता, कुत्ता। द जमा द द। भद्दा, गद्दा। न जमा न न। गन्ना, पन्ना। म जमा म म। चम्मच, अम्मा। ल जमा ल ल। बिल्ली, इल्ली। स जमा स स। गुस्सा, रस्सी।